नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल sparsh classes में। दोस्तों आज हम gender school and society के बारे में पढ़ेंगे, उसकी सेकंड यूनिट पर हम आ चुके हैं। यूनिट फर्स्ट मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ, मैंने इसकी एक अलग से playlist बनाई हुई है। playlist का लिंक, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और नीचे कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप कंप्लीट playlist को देख सकते हैं। अभी तक जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं और आगे जितनी भी वीडियोस अपलोड की जाएंगी वो सब आपको उसी playlist में एक ही जगह पर मिल जाएंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। तो ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। दोस्तों आज हम यूनिट सेकंड स्टार्ट कर रहे हैं, Gender Inequality in the school. इस कंप्लीट यूनिट में अगर मैं ओवरव्यू दूं तो उसमें हम बात करेंगे कि Gender Inequality क्या होती है, ये तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं फर्स्ट यूनिट में। हम बात करेंगे स्कूल में Gender Inequality क्या होती है, किस तरीके से काम करती है, ठीक है, और स्कूल के अंदर करिकुलम में Gender Inequality क्या होती है, ठीक है, स्कूल में क्लासरूम में क्या Gender Inequality होती है, तो वो सारी बातों के बारे में हम डिटेल से इस यूनिट सेकंड में डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा पहला टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा Gender Inequality in the development of curriculum, यानी कि जब हम पाठ्यक्रम का विकास होता है उसमें लैंगिक असमानता से क्या तात्पर्य है, क्या मतलब है, और लैंगिक असमानता क्या रोल प्ले करती है, क्या भूमिका प्ले करती है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। पहले हम देखते हैं जेंडर नॉलेज क्या होती है, लिंग का ज्ञान क्या होता है। देखिए जेंडर होते हैं मेल और फीमेल। जेंडर नॉलेज का मतलब ये हो गया कि हमें जेंडर के बारे में एक प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, हमें सही नॉलेज होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली में जेंडर में क्या डिफरेंसेस होती हैं, क्या क्वालिटीज़ होती है, तर्क के साथ, लॉजिकल। ऐसा नहीं कि जो भी समाज के द्वारा कंस्ट्रक्टेड है उन चीज़ों को हम यहाँ पर नहीं लेंगे, तर्क के साथ सोचिए कि इसमें क्या क्वालिटीज़ है क्या नहीं, और उनको इंपॉर्टेंस दी जाए, ठीक है, वो आपकी जेंडर नॉलेज होती है। Gender Inequality in development of curriculum, आपने पहले देखा कि Gender Inequality कितना होता है, यानी कि जेंडर के आधार पर लड़के और लड़कियों में, मेल्स और फीमेल्स में कितना भेदभाव किया जाता है, पार्शियलिटी की जाती है, इनइक्वालिटी की जाती है। यहाँ पर हम आज की इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि करिकुलम में, यानी कि आपका जो स्कूल का पाठ्यक्रम होता है उसमें Gender Inequality कैसे कैसे हमें देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले तो हमें करिकुलम का पता होना चाहिए कि करिकुलम क्या होता है, पाठ्यक्रम क्या होता है। करिकुलम के बारे में अगर मैं बात करूँ, पाठ्यक्रम क्या होता है, पाठ्यक्रम हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम को डिफाइन करता है। आपको कब, क्या, कैसे पढ़ना है, कौन से तरीके से पढ़ना है, टीचर्स कब क्या कैसे पढ़ाएंगे, कौन से टीचिंग मेथड्स यूज़ करेंगे, ठीक है, सब्जेक्ट कौन कौन से होंगे, सब्जेक्ट में क्या क्या टॉपिक्स रखे जाएंगे, टॉपिक्स को पढ़ाने के तरीके कौन कौन से होंगे, ठीक है, वो सारी चीज़ें ए टू जेड आपका करिकुलम में डिफाइन किया जाता है। करिकुलम में आपके बुक्स के सिलेबस के साथ साथ एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज़ क्या क्या बच्चों को कराई जानी चाहिए, किस तरीके से बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए, कौन कौन से मेथड अपनाए जाने चाहिए, एजुकेशन का क्या ऑब्जेक्टिव होता है, ये वो सारी चीज़ें हमारे करिकुलम में डिफाइन होती हैं, ठीक है। अब Gender Inequality की अगर हम बात करते हैं तो देखिए, जब हमारा करिकुलम निर्माण होता है ना, जब हम कोई भी करिकुलम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो करिकुलम को कंस्ट्रक्ट करने के टाइम हम अपनी सोसाइटी को ज़रूर अपने माइंड में रखते हैं। हम ये ध्यान में रखते हैं कि हमारा सोसाइटी जो है, हमारी जो समाज है, उसकी क्या ज़रूरत है, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या नीड्स हैं, ताकि हम अपनी सोसाइटी को डेवलप करने के लिए उसकी नीड्स, एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग ही एक बेहतर करिकुलम का निर्माण किया जा सके। तो यहाँ पर हम इनडायरेक्टली कह सकते हैं कि हमारा करिकुलम जब हम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उस पर जो हमारी सोच होती है, जो हमारी सोसाइटी की सोच होती है, जो कल्चर होते हैं, जो रीति रिवाज होते हैं, वो सारे अफेक्ट करते हैं। तो जो हमारे समाज में फैली हुई Gender Inequality होती है, लैंगिक असमानताएं जो होती है, वो भी आपके करिकुलम को बनाते समय करिकुलम पर अफेक्ट डालती है। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, different subjects are associated with masculinity and femininity, यानी कि मेल्स और फीमेल्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स। आपने देखा होगा मेल्स और फीमेल्स के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट्स को डिफाइन कर दिया है, ठीक है। ये सोच बना दी गई है कि जो मैथ्स है, साइंस है, इस तरीके के मैथ्स और साइंस जैसे सब्जेक्ट जो होते हैं वो बॉयज़ के लिए होते हैं, मेल्स के लिए होते हैं, ठीक है। फीमेल्स उनमें अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकती, भले ही करती हैं, रियलिटी ये है कि गर्ल्स भी अच्छा परफॉर्म करती हैं इन सब्जेक्ट्स में, टॉप करती हैं, लेकिन ये सोच बना दी जाती है कि ये जो मैथ्स और साइंस जैसे सब्जेक्ट्स हैं ये मेल्स के लिए हैं। फीमेल्स के लिए कौन से सब्जेक्ट रखे गए? होम साइंस, आर्ट्स, इस तरीके के जो सब्जेक्ट्स हैं वो फीमेल्स के लिए रखे गए। ये मान लिया जाता है कि अगर फीमेल है, लड़की है, तो वो आर्ट्स सिलेक्ट करेगी या होम साइंस सिलेक्ट करेगी, और अगर लड़का है तो वो साइंस, आपका कॉमर्स हो गया, साइंस हो गया, मैथ्स हो गया, या आपका कृषि यानी कि इकोनॉमिक्स हो गया, वो सब चीज़ें जो हैं सिलेक्ट करते हैं, वो सब बॉयज़ के लिए होता है। तो एक सबसे बड़ा डिफरेंस तो Curriculum Development में यही आ गया कि लड़के और लड़कियों के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट तय कर दिए जाते हैं, ये सोच डेवलप कर दी जाती है, ठीक है। अब अगर इसका हम कहते हैं कि किस तरीके से अफेक्ट करती है, मान लीजिए कोई लड़का है, अगर वो होम साइंस लेने लग जाए और होम साइंस में अच्छा परफॉर्म करता है, उसका इंटरेस्ट है भाई, उसको अपनी पसंद है, वो होम साइंस लेना चाहता है ले, और उसमें अगर वो अच्छा परफॉर्म करता है तो क्या होगा, आसपास के लोग, सोसाइटी क्या उस पर प्रेशर बनाने लगती है, उसको ऐसा लगने लगता है जैसे उसने होम साइंस लेकर कोई बड़ा अपराध कर दिया हो, ठीक है। उसको ऐसा फोर्स किया जाने लगता है और ये फोर्स किया जाता है कि जल्द से जल्द वो अपने इस सब्जेक्ट को चेंज कर दे। नेक्स्ट class में वो होम साइंस के बजाय वो मैथ्स और साइंस जैसे सब्जेक्ट ले जो कि लड़कों का काम है, ये उस पर प्रेशर बनाना शुरू कर दी कर दिया जाता है, ठीक है। वहीं पर ही अगर लड़की मैथ्स साइंस जैसा कोई सब्जेक्ट ले ले शुरू से, तो पहले तो उसके अंदर ये होता है कि ये खामा खा ले लिया, ये तो इसको नहीं कर पाएगी, ये नहीं कर पाएगी, नहीं कर पाएगी, ये सोच जो है माइंड में डाल दी जाती है। आधे से ज़्यादा डर जो है इस तरीके का डर माइंड में घुसा दिया जाता है कि अगर मैं इस सब्जेक्ट में पास नहीं हो पाई तो जो लोगों का बातें थी वो सही साबित हो जाएगी। लड़की के माइंड में, गर्ल्स के माइंड में ये बातें चलती रहती हैं।
उसके बाद अगर वो अच्छा परफॉर्म कर देती है तो समाज वाले क्या कहते हैं, लक बाई चांस हो गया, ठीक है, चांस से पास हो गई होगी, ये तो सब्जेक्ट लड़कों के होते हैं, ये लड़कियों के नहीं होते। इस तरीके की जो ये इफेक्ट होते हैं ये लड़के और लड़कियों पर पड़ते हैं और कहीं ना कहीं वो समाज की इन सोच की वजह से ही जो सोच चली आ रही है उसी के अकॉर्डिंग ही सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर देते हैं, कर लेते हैं। लड़का है तो वो चाहे फैमिली प्रेशर में आकर, सोसाइटी के प्रेशर में आकर, इन सोच थॉट्स प्रोसेस के में आकर क्या है, वो मैथ्स साइंस लेगा, भले ही उसे मैथ्स में इंटरेस्ट ना हो, उसे आर्ट्स में इंटरेस्ट हो, लेकिन वो आर्ट्स नहीं लेगा। सिमिलरली गर्ल्स के लिए। तो ये Gender Inequality आपका पहला पॉइंट हो जाता है। इसके बाद सेकंड क्या आ जाता है, teachers teach different material और treat it differently according to whether they are teaching girls और बॉयज़। ऐसा भी अक्सर देखा जाता है कि जो टीचर्स होते हैं वो गर्ल्स और बॉयज़ को पढ़ाने का तरीका चेंज कर लेते हैं। अगर वो गर्ल्स को पढ़ा रहे हैं उनका तरीका अलग होता है, वो बॉयज़ को पढ़ा रहे हैं उनका तरीका अलग होता है, ठीक है। या जो टीचिंग मेथड्स वो यूज़ कर रहे हैं, गर्ल्स के लिए कुछ और टीचिंग मेथड यूज़ कर रहे हैं, बॉयज़ के लिए कुछ और टीचिंग मेथड यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी Gender Inequality का ही एक पार्ट होता है। अब इसी पॉइंट्स में जो आपका ये पॉइंट सेकंड पॉइंट है, इसमें कई पॉइंट शामिल हो जाते हैं। टीचर्स हो सकता है डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज़ कर रहा हो बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए, उसका बोलने का तरीका अलग अलग हो बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए, उसका रवैया व्यवहार अलग अलग हो, गर्ल्स के लिए व्यवहार अलग हो, बॉयज़ के लिए व्यवहार अलग हो। किसी के लिए भी अच्छा बुरा हो सकता है, यहाँ पर कोई एक फिक्स नहीं है कि गर्ल्स के लिए अच्छा होगा या गर्ल्स के लिए बुरा होगा, कुछ नहीं कहा जा सकता। अगर अंतर है दोनों में तो वो इनइक्वालिटी में आ जाएगा। हो सकता है कि जो टीचर है वो जो भी कंटेंट पढ़ाते हों उसमें जो एग्जाम्पल्स देते हैं वो अधिकतर मेल्स से जुड़े हुए एग्जाम्पल्स देते हैं, या हो सकता है वो अधिकतर फीमेल्स से जुड़े हुए एग्जाम्पल्स देते हों, ठीक है, फीमेल्स के नाम एग्जाम्पल्स में ज़्यादातर यूज़ करते हो, ये चीज़ हो सकती है, ये आपकी Gender Inequality में आ जाती है, ठीक है। और वो किस तरह के एग्जाम्पल्स में किसका नाम ले रहे हैं, मेल्स का ले रहे हैं, फीमेल्स का ले रहे हैं, इस चीज़ से बच्चों की जो सोच होती है वो डेवलप हो जाती है। मान लीजिए कोई एग्रेसिव टाइप एग्जाम्पल देना है, उसमें मेल्स का नाम यूज़ करें, ठीक है, गर्ल्स का कभी यूज करें ही ना। और अगर कुछ कामली टाइप से एग्जाम्पल देना है, कामली नेचर व्यक्ति का एग्जाम्पल देना है, गर्ल्स का नाम ले, तो उससे क्या हो जाता है, बच्चों में सोच डेवलप हो गई, गर्ल्स काम होती हैं और बॉयज़ एग्रेसिव होते हैं। तो वो चीज़ जो होते हैं एग्जाम्पल देने से बच्चों का थॉट प्रोसेस जो होता है वो माइंडसेट चेंज हो जाता है और वो डेवलप भी हो जाता है इस जेंडर स्टीरियोटाइपिंग में, ठीक है। जेंडर स्टीरियोटाइप यहाँ पर काम कर जाती है कहीं ना कहीं। तो ये इस तरह के, के बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं जो हमारे Curriculum Development में देखे जाते हैं, जो लड़के और लड़कियाँ दोनों पर ही अपना अपना अफेक्ट जो है वो डालते हैं।
आगे अगर हम इसमें देखते हैं कि making the curriculum gender equitable, यानी कि हम कैसे अपने करिकुलम को जेंडर इक्विटेबल बना सकते हैं, जेंडर्स के लिए बिल्कुल इक्वल बना सकते हैं कि हाँ गर्ल हो बॉय हो बॉयज़ हो, दोनों के लिए इक्वल हो सकता है, कैसे न्याय संगत बना सकते हैं। तो when considering how teaching and the curriculum can be made gender equitable, these are areas need attention. जब अगर हम चाहते हैं कि अपना करिकुलम जो है वो जेंडर इक्विटेबल बने, समान बने, न्याय संगत बने, तो इन दो एरियाज़ पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। एक तो करिकुलम का कंटेंट क्या है, यानी कि जो आप सिलेबस ले रहे हैं, सिलेबस में टॉपिक क्या ले रहे हैं, टॉपिक में एग्जाम्पल्स किस चीज़ के ले रहे हैं, या ऐसा नहीं होना चाहिए आप सारे एग्जाम्पल मेल्स के ले रहे हैं, सारे एग्जाम्पल्स फीमेल्स के लिए ले रहे हैं, जहाँ जैसी ज़रूरत है वहाँ पर वैसे एग्जाम्पल्स लिए जाने चाहिए। लर्निंग मटेरियल क्या है, शिक्षण सामग्री, टीचिंग मेथड्स आप क्या यूज़ कर रहे हैं, किस तरीके के मेथड्स यूज़ कर रहे हैं, आपका बिहेवियर क्या क्या है टीचर्स का, तो उन चीज़ों पर अगर हम फोकस्ड करते हैं, उनको चेंज करने की कोशिश करते हैं, तो कहीं ना कहीं हम अपने करिकुलम को जेंडर इक्विटेबल बना देते हैं। एक बात आप सोच सकते हैं, देखिए जो हमारा स्कूल होता है, स्कूल में ना ही तो हमारी कोई रीति रिवाज परंपरा चलती है, ना ही कोई नियम समाज के चलते हैं, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि जो समाज की रीति रिवाज सोच परंपराएं होती है वो नहीं चलता। स्कूल ही ऐसी जगह है जहाँ पर मेल्स और फीमेल्स दोनों ही अपने अनुसार, अपनी सोच के अनुसार, अपने तरीके के अनुसार संसार के बारे में, वर्ल्ड के बारे में जान सकते हैं। क्योंकि अगर वो समाज की बात करते हैं, अपने फैमिली की बात करते हैं, तो फैमिली में हर एक मेंबर्स के सोच क्या होती है उसी तरीके से डेवलप होती है ऑलरेडी, सामाजिक सोच होती है उनकी, सोशली थिंकिंग हो जाती है। तो अगर वही सेम थिंकिंग स्कूल में जाने लगे, करिकुलम में जाने लगे, तो वो आगे चलकर जो है बेकार ही रहेगी। तो ये ज़रूरी है कि स्कूल से, करिकुलम से हम इस प्रकार की थिंकिंग को हटाएं, कल्चर्स को, रीति रिवाज को हटाएं और एक इंडिपेंडेंट सोच बच्चों को दें जहाँ पर सभी इक्वल हो, उसी तरीके की सोच बच्चों में डेवलप की जाए। Next, method of evaluation and assessment, छोटा सा एक सब टॉपिक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप करेंगे तो देख लीजिएगा, बाकी इसको एक बार पढ़ लीजिए। Measures to improve gender equity equality through curriculum, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जेंडर इक्वालिटी को करिकुलम के थ्रू इम्प्रूव कर सकें, ठीक है, इनइक्वालिटी को ख़त्म कर सकें, इक्वालिटी को बढ़ा सकें। हमें सही पॉलिसीज़ को, अप्रोप्रिएट पॉलिसीज़ को बनाना चाहिए, एक उचित नीतियों को स्थापना की जानी चाहिए। Encouraging girls and boys, girls and boys, लड़के और लड़कियों दोनों को ही मोटिवेट करना चाहिए, एनकरेज करना चाहिए। यूज कंसेप्चुलाइज्ड बुक, यानी कि जो अवधारणात्मक पुस्तक है उनका उपयोग करना चाहिए।
Integrate boys and girls in the classroom. Classroom में बॉयज़ एंड गर्ल्स को इंटीग्रेट करना चाहिए, क्योंकि अगर हम बॉयज़ एंड गर्ल्स को इंटीग्रेट करते हैं तो कहीं ना कहीं जो टीचर्स का नेचर होता है कि वो बॉयज़ के लिए अलग टीचिंग मेथड यूज़ कर रहे हैं, गर्ल्स के लिए अलग टीचिंग मेथड यूज़ कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उस चीज़ को अलग किया जा सकता है, कम किया जा सकता है। अगर गर्ल्स का सेक्शन अलग है, बॉयज़ का सेक्शन अलग है, तो उसमें टीचिंग मेथड अलग अलग यूज़ होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम उनको इंटीग्रेट कर दिया जाए, कोएड एजुकेशन कर दिया जाए, तो वहाँ पर जो होता है टीचर्स का जो बिहेवियर होता है काफ़ी हद तक कंट्रोल्ड हो जाता है, ठीक है। वो चीज़ों को कुछ भी कहने से पहले, करने से पहले वो सोचता है। अगर class में वो कोई एग्जाम्पल दे रहे हैं, देखिए यहीं पर ही एक बेस्ट एग्जाम्पल आ जाता है। मान लीजिए class है जिसमें सारे बॉयज़ ही बॉयज़ हैं, तो टीचर जो भी एग्जाम्पल देंगे बॉयज़ से कनेक्ट करके देंगे, ठीक है। गर्ल्स गर्ल्स है सारी तो वो गर्ल्स से कनेक्ट करके देंगे। अगर किसी class में बॉयज़ गर्ल्स दोनों हैं तो वो दोनों से ही कनेक्ट करके अपने एग्जाम्पल्स को देंगे। Encouraging for extra co curricular activities, जो आपकी पाठ्यक्रम से अलग, पाठ्यक्रम से अलग नहीं, जो आपकी सिलेबस से अलग, पाठ्य वस्तु से अलग जो आपकी एक्टिविटीज़ होती है उनको एनकरेज करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करना चाहिए। सजेस्टिंग फॉर करियर काउंसलिंग, यानी कि करियर काउंसलिंग के लिए, परामर्श के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सजेस्ट करना चाहिए बॉयज़ को, गर्ल्स को, दोनों को ही उनके करियर से रिलेटेड काउंसलिंग की जानी चाहिए। तो ये आपकी Gender Inequality in Curriculum है। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे Gender Inequality in management of schools, ठीक है। ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को Like करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल के साथ बने रहने के लिए आने वाली सभी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आने वाली वीडियो में। आज के लिए धन्यवाद।